हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल GDC MEDICINE पे। हम अपने इस चैनल पे दवाइयों से रिलेटेड सही, सटीक एवं संपूर्ण जानकारी आपको देते हैं। तो किसी भी प्रकार की दवा की जानकारी चाहिए तो एक बार हमारे इस चैनल को जरूर विजिट कीजिएगा। आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर ऑप्टिक्योर के आई ड्रॉप के बारे में। जी हाँ, ये जो ऑप्टिक्योर आई ड्रॉप होता है ये तब दिया जाता है जब आंखों में बहुत ज़्यादा जलन होती है, दर्द होता है, रेडनेस होता है, आपके conjunctivitis में भी चलाया जाता है, आंखों का कोई इन्फेक्शन हो गया, इन्फ्लामेशन हो गया, उसमें दिया जाता है, आंखों में एलर्जी है, पस आ रहा है, इन सभी समस्याओं में ये ऑप्टिक्योर का आई ड्रॉप बहुत ही ज़्यादा उपयोगी साबित होगा। तो आज हम बात करेंगे इस ऑप्टिक्योर के आई ड्रॉप के अंदर मेन कंपोजिशन कंटेंट क्या-क्या चीज़ें मिली हुई होंगी, इसका उपयोग कहाँ-कहाँ देखने को मिल जाता है, इसके काम करने का तरीका यानी कि मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है, इसके इस्तेमाल करने का सही तरीका, इसका डोज, प्रिकॉशन, साइड इफेक्ट, मतलब इस आई ड्रॉप की हम आपको संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। पूरे वीडियो में बने रहिएगा ताकि कोई भी information मिस न होने पाए। जी हाँ, ऑप्टिक्योर के आई ड्रॉप के अंदर अगर हम मेन कंपोजिशन की बात कर लें तो सबसे पहले यहाँ पे बोरेक्स मिला होगा जो कि 0.2% वेट बाय वॉल्यूम के अमाउंट में मिला है। Boric acid 2% weight by volume, menthol 0.005% weight by volume और जिंक सल्फेट 0.004% वेट बाय वॉल्यूम के अमाउंट में इस आई ड्रॉप के अंदर मिला हुआ होगा। बात करेंगे कौन सी कंपनी बनाती है, तो जावा फार्मास्यूटिकल प्राइवेट लिमिटेड इसके मैन्युफैक्चरर हैं। रूम टेम्परेचर पे स्टोर कर सकते हैं और एक बॉटल में 10 एम एल आई ड्रॉप आता है जिसकी कीमत नब्बे रुपए के आसपास मिल जाती है। बात करेंगे यूजेस की, तो ये आई ड्रॉप मेनली आपके आई इरिटेशन में मददगार होता है। आंखों में चुभन हो रही है, किरकिरी टाइप है, जलन हो रही है, आंखों में रेडनेस है, पिंक आई वाली समस्या है, conjunctivitis वाली समस्या है, इचीनेस है, या बहुत ज़्यादा खुजली हो रही है, आंख में बार बार रगड़ने का मन कर रहा है, उसको दूर करेगा। साथ ही साथ आंखों के जो लाइसोजाइम होते हैं उनको प्रोटेक्ट करता है और आंखों के जो मसल्स वगैरह होते हैं ना उनको रिलैक्स करने का काम करते हैं। आई इरिटेशन होता है तो आपका पिंक आई हुआ, एलर्जी हो गया, पस आ रहा है बहुत ज़्यादा, ये सारी समस्याओं को दूर करने में जाना जाता है। बात करेंगे इसके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, काम करने का तरीका क्या है। देखिए इसमें जितने भी अलग-अलग कंटेंट मिले हैं ना, सबका अपना अपना रोल होता है। सबसे पहले बात करेंगे बोरिक एसिड। तो बोरिक एसिड आपका जो बैक्टीरिया होते हैं और जो फंगल इन्फेक्शन होते हैं उनके अगेंस्ट वर्क करता है और इसके अंदर माइल्ड एंटीबायोटिक प्रॉपर्टी भी होती है, जो कि आपका जो पॉल्यूशन होता है आंखों में, जो आंखों में किरकिरी होती है या कोई धूल मिट्टी होती है, उसको क्लीन करेगा। साथ ही साथ आपके आई इरिटेशन से सूदिंग इफेक्ट प्रोवाइड करेगा, आंखों में जो जलन हो रहा था उससे आराम दिलाने का काम करेगा। बोरेक्स की बात कर ले तो इसके अंदर एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टी होती है, एंटीवायरल प्रॉपर्टी होती है और एंटी इंफ्लामेटरी भी प्रॉपर्टी होती है, जो कि आपके मेनली conjunctivitis, पिंक आना, पिंक आई या आंख आना वाली समस्या में यहाँ पे यूजफुल होगी। जिंक सल्फेट की बात कर ले तो इसके अंदर माइल्ड एस्ट्रिंजेंट इफेक्ट होता है, जो कि आपके आंखों को रिलीफ देती है और आंखों में जो रेडनेस है ना उनको रिलीफ देगी, जो आपके टीनी ब्लड वेसल है आई में उनको श्रिंक कर देती है, जिससे आपका रेडनेस से भी आराम मिल जाएगा। मेंथॉल की बात कर लें तो आंखों में थोड़ा ठंडा ठंडक देने का काम करती है, आंखों में कूलिंग इफेक्ट देने का काम करती है और आई इरिटेशन से आंखों को बचाने का काम करती है। तो इस प्रकार से ये सारे कंटेंट अपना अपना रोल प्ले करते हैं और आंखों की सारी समस्याओं को दूर करने का काम करते हैं। बात करेंगे इसके डायरेक्शन फॉर यूज, कैसे यूज करना है। तो भैया आई ड्रॉप जैसे यूज करते हैं कि भैया आंखों के पास ड्रॉप को ले जाना है, श्रिंक करना, थोड़ा सा दबाना है, तो एक से दो बूंद आपका निकलेगी। फिर डॉक्टर आपको जितनी टाइम बोले उतने टाइम आप डाल सकते हो। वैसे एक से दो ड्रॉप आपको दिन में दो से तीन बार डालोगे तो बहुत ही अच्छा इफेक्ट देखने को मिल जाएगा। फिर बात करेंगे इसके प्रिकॉशन, क्या सावधानियां रखनी है। तो ये मेडिसिन, ये ड्रॉप सिर्फ एक्सटर्नल यूज के लिए, इंटरनली कहीं इंसर्ट या इंजेस्ट ना करें। जो भी अफेक्टेड आई है उसी पे ही आपको यहाँ पे लगाना है। बच्चों की पहुंच से दूर रखें, डायरेक्ट सनलाइट से इसे दूर रखें और लगाने के पहले, लगाने के बाद अपने हाथों को जरूर से यहाँ पे धोने। फिर बात करेंगे साइड इफेक्ट। तो यहाँ पे इस आई ड्रॉप का कोई साइड इफेक्ट नहीं होता। अगर आप सही तरीके से यूज करोगे ना, सही समय पे यूज करोगे, सही क्वांटिटी में यूज करोगे तो कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होगा। क्लियर है? सो, ये था आपका ऑप्टिक्योर का आई ड्रॉप, जो कि आंखों में जलन और आपका जो खुजली होती है, रेडनेस होता है, conjunctivitis होती है, किरकिरी टाइप होती है, पस आता है, इन सभी समस्याओं के लिए बनाई गई है। इस ड्रॉप की जानकारी आपको कैसी लगी, अगली मेडिसिन, अगली दवाई, अगला ड्रॉप किसके बारे में बताएं, उसे भी कमेंट बॉक्स में लिखते जाइएगा। लाइक Share सब्सक्राइब करते जाइएगा। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में किसी अन्य मेडिसिन की information के साथ। तब तक के लिए thank you so much, all the very best.